PM आर्थिक सलाहकार परिषद की रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें भारत के में हिंदुओं की आबादी आठ फीसदी घटी है। आबादी में मुस्लिमों की हिस्सेदारी तैतालीस दशमलव एक पांच फीसदी बढ़ी। यह रिपोर्ट कहती है 1950 से 2015 के बीच हिंदुओं की आबादी घटी है। ये रिपोर्ट सामने आई जिसमें बीते पैंसठ सालों में आठ फीसदी तक की गिरावट आई है। PM आर्थिक सलाहकार परिषद की रिपोर्ट है जिसमें हिंदुओं की आबादी आठ फीसद घटी है और ये आंकड़ा 1950 से 2015 के बीच का है। लगभग 7.82% आबादी ये कम हुई है और इसी के साथ मुस्लिमों की आबादी यानी कि उनकी हिस्सेदारी बढ़ी है 43.15% से। ये ईएसपीपीएम की रिपोर्ट जो बताती है कि किस तरीके से दोनों की ही आबादी में फर्क नजर आया है। एक तरफ हिंदुओं की आबादी डिक्लाइन हुई 8% के आसपास, तो दूसरी तरफ मुस्लिमों की आबादी 43.15% बढ़ी है। यह आंकड़ा साल 1950 से 2015 यानी कि पैंसठ सालों का है, जिसका जिक्र इस रिपोर्ट में किया गया है। और घटती आबादी पर गिरिराज सिंह का भी स्टेटमेंट आ चुका है। घटती आबादी चिंता का विषय, ये कह रहे हैं गिरिराज सिंह, और इसकी जिम्मेदार कांग्रेस पार्टी है। भारत को इस्लामिक स्टेट बनाने की कोशिश, गिरिराज सिंह ने एक बार फिर से हमला बोला, गजवाए हिंद का जिक्र किया, कह रहे हैं कि गजवाए हिंद की तैयारी में विपक्षी दल, गिरिराज सिंह ने कहा है।
आज मुसलमानों को बैकडोर से आरक्षण दे रहे हैं। ये हिंदुओं की घटती हुई आबादी, मुसलमानों की बढ़ती हुई आबादी, आप देखें जीरो से चौदह वर्ष के बच्चे की आयु मुसलमान में कितने परसेंट है, हिंदू में कितने परसेंट है आने वाले दिन में। और दूसरा देखें, हमारा फर्टिलिटी रेशियो, उनका फर्टिलिटी रेशियो हिंदुओं के फर्टिलिटी रेशियो से एक प्रतिशत अधिक है, सवा प्रतिशत। ये सवा प्रतिशत अधिक होना ये बताता है कि आने वाले दिन में भारत को लोग इस्लामिक स्टेट बनाना चाहते हैं और ये साजिश बहुत बड़ी साजिश है। उसमें कांग्रेस का सबसे बड़ा तुष्टिकरण रोल रहा आजादी के बाद से।
और आइए सीधा इस वक्त चलते हैं, अक्षय मेरे सहयोगी इस पर और ज्यादा जानकारी के साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। अक्षय, पहले तो मुझे जरा रिपोर्ट को एनालाइज करके बताइए और इसके इम्पैक्ट को, कितना फर्क आया है। पॉलिटिक्स की बात बाद में करेंगे, लेकिन पहले रिपोर्ट क्या कहती है वो बताएं मुझे।
देखिए, प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार की आर्थिक सलाहकार समिति की जो बैठक हुई थी कुछ दिन पहले, उसके बाद जो स्टडी निकल के सामने आई है, ये माना जा रहा है कि स्टडी में जिस तरह से जिक्र किया गया है कि 7.8% लगभग हिंदुओं की आबादी घटी है। इसके अलावा 43% के आसपास मुसलमानों की आबादी बढ़ी है। निश्चित रूप से इसको लेकर के चर्चा ज़रूर है, लेकिन कह सकते हैं कि कई ऐसे फैक्टर हैं जो कि इम्पैक्ट डालते हुए दिखे हैं। खास करके अगर हिंदुओं की आबादी घटती है तो उसके पीछे दो तीन वजह जो मुख्य सामने आ रही है। एक तो ये है कि लिटरेसी रेट काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है इन पैंसठ सालों में। इसके अलावा मुसलमानों में जिस तरह से लिटरेसी रेट होनी चाहिए वो नहीं आई है, जागरूकता की कमी रही है। दूसरी बात ये रही है कि हिंदुओं की आबादी से कुछ जो समुदाय रहे हैं, खास करके बौद्ध धर्म में कन्वर्जन रेट भी काफ़ी हुआ है। जैसे अगर दलित बहुसंख्यक इलाकों के देखें तो स्टडी में सामने आया है कि वहाँ से कन्वर्जन बौद्ध धर्म में हुआ है और इसके अलावा ईसाई में भी, क्रिश्चियनिटी में भी वो परिवर्तन देखने को मिला है। तो ये तीन फैक्टर काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। सबसे बड़ी बात ये रही है कि बौद्ध धर्म अपनाने वालों की संख्या बढ़ी है, वो अधिकतर हिंदू धर्म से बढ़ी है। तो ये कह सकते हैं कि डिक्लाइनिंग के दो तीन वजह हो सकती है। एक तो जागरूकता बढ़ी है, लोगों ने फर्टिलिटी रेट जिस तरह से सामने आया है कि हिंदुओं की घटी है, क्योंकि लोग जागरूक हुए हैं, लोगों ने आर्थिक भार को अपने कम करने के लिए भी इस दिशा में कदम बढ़ाया है और जागरूकता के कारण भी इस चीज़ को लेखा रहा है। दूसरी चीज़ की कन्वर्जन जो दूसरे धर्म में हुई है, खास करके बौद्ध धर्म में और क्रिश्चियनिटी में, उसके कारण भी इसका असर पड़ा है। यही वजह रहा है कि बौद्ध धर्म में भी थोड़ी सी बढ़ोतरी देखने को मिली है, हालांकि परसेंटेज बहुत कम है। क्रिश्चियनिटी में जरूर लगभग साढ़े पाँच प्रतिशत के आसपास हुई है और सिखों में लगभग साढ़े छः प्रतिशत की बढ़ोतरी भी दर्ज की गई है, लेकिन सबसे ज़्यादा मुसलमान आबादी में बढ़ोतरी हुई है और इसीलिए जो आज स्टडी हुई है उसके बाद कई सवाल उत्पन्न हो रहे हैं कि 2015 में जब ये स्टडी की गई है तो अभी तक जो आठ साल से नौ साल से ये क्यों रखा गया था, उस पर टाइमिंग पर भी अब सवाल ज़रूर उठ रहे हैं।
हम्म हम्म
लेकिन सबसे बड़ी बात ये रही है कि इसके पीछे तमाम वजह हैं। अगर म्यांमार के देखें तो म्यांमार में भी हिंदुओं की आबादी लगभग दस प्रतिशत घटी है, नेपाल में भी लगभग साढ़े तीन से चार प्रतिशत की आबादी हिंदुओं की घटी है।
हम्म
तो इसका मतलब कह सकते हैं कि सिर्फ भारत ही प्रभावित नहीं है, दूसरे अन्य जगहों पर भी इसका प्रभाव देखने को मिला है।
हम्म
और जैसे मैंने कहा कि लिटरेसी जैसे जैसे बढ़ी है हिंदुओं में, उसके पीछे जो इम्पैक्ट नजर आए हैं वो उसकी आबादी में भी देखने को मिली है।
हम्म जी। बिल्कुल, ये इसमें इसमें कई देशों का जिक्र है क्योंकि हमने सिर्फ भारत देश की बात की है और इसीलिए अक्षय मेरा ये सवाल आपसे था कि जरा डिटेल रिपोर्ट में बताइए, क्योंकि इसमें म्यांमार जो कि सबसे टॉप पर है, मतलब इसमें बहुसंख्यकों की जो आबादी जिसमें डिक्लाइनिंग रेट दर्ज किया गया उसमें सबसे ऊपर म्यांमार है, भारत, उसके बाद नेपाल, फिर साथ ही इसमें मालदीव भी शामिल है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, श्रीलंका, भूटान, बांग्लादेश, इन तमाम देशों का जिक्र किया गया।
जी पूर्णिमा।
लेकिन क्योंकि आपसे पहले आपने कहा अक्षय टाइमिंग, हम टाइमिंग पर इसीलिए बात कर रहे हैं क्योंकि ये टाइमिंग और खास तौर से अगर अल्पसंख्यकों की आबादी बढ़ती है और बहुसंख्यकों की आबादी कम होती है तो गिरिराज सिंह को यह मौका मिलता है चुनावों के दौरान ये कहने का कि विपक्ष इस्लामिक स्टेट बनाना चाहता है, गजवाए हिंद लागू कर देना चाहता है। तो क्या अभी तो सिर्फ एक स्टेटमेंट है, लेकिन ये पॉलिटिक्स का एक बड़ा मुद्दा बनता हुआ लोकसभा चुनावों के दौरान नजर आएगा?
बिल्कुल आएगा। और गिरिराज सिंह तो ऐसे विवादित बयानों के लिए पहले से बहुत चर्चित रहे हैं। वो उम्मीद जैसी थी गिरिराज सिंह का बयान आया और निश्चित रूप से विपक्ष भी इस पर नज़र बनाए हुए हैं। हालांकि कांग्रेस की ब्रीफिंग हुई, सवाल सुप्रिया श्रीनेत से किया गया, उन्होंने पल्ला झाड़ लिया कि इस पर हम बात अभी नहीं करेंगे। लेकिन प्रियंका गांधी का जरूर, जरूर दिलचस्प वाकया सामने आया है। जब उनसे ये बात कही गई तो उन्होंने रिपोर्टर से ही पूछ लिया कि ये रिपोर्ट आपको कहाँ से मिली और कैसे आपको ये पता चला, तो पता चला कि पीएमओ की तरफ से आया है। तो फिर उन्होंने कहा कि आप समझ सकते हैं कि टाइमिंग का मामला है। कहीं ना कहीं निश्चित रूप से लोकसभा चुनाव में इसको बीजेपी भुनाने की कोशिश कर रही है और खास करके जो हिंदुवादी वर्ग के जो नेता हैं, गिरिराज सिंह हो, अश्विनी चौबे हो या फिर और अन्य नेता हो, इसको निश्चित रूप से मुद्दा बना सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह रही है कि हिंदुओं की जिस तरह से आबादी घटी है, जैसा मैंने जिक्र किया कि सिर्फ भारत ही प्रभावित नहीं है बल्कि म्यांमार भी है, नेपाल भी है और पाकिस्तान की जो स्थिति है वो बिल्कुल अलग है। वहाँ पर समानता का अधिकार नहीं है। अगर वहाँ पर बहुसंख्यक आबादी देखें तो मुस्लिमों की है, लेकिन अल्पसंख्यक वहाँ हिंदू हैं और लगातार उसकी डिक्लाइनिंग हुई है। उसके पीछे वजह यही रही है कि वहाँ पर इस्लामीकरण हावी है। भारत में वैसी स्थिति नहीं है। यहाँ पर हिंदू हो या मुसलमान हो, सभी एक पंथ साथ, सभी जो पंथ है वो एक साथ रहते हैं, समानता का लगभग अधिकार भी है। और जहाँ अल्पसंख्यकों को बेहतर समन्वय के साथ यहाँ पर रखा जाता है, बहुसंख्यक आबादी भी उसका उतना ही लाभ उठाती है। तो वहाँ यहाँ फैक्टर कुछ अलग हो जाता है, पाकिस्तान की अलग स्थिति नजर आती है। जहाँ तक मालदीव्स का है और म्यांमार और नेपाल की है, वहाँ पर भी मैंने जिक्र किया कि जैसे कि जैसे लगातार हिंदुओं में जागरूकता बढ़ी है, वैसे हिसाब से पॉपुलेशन कंट्रोल भी, भी नज़र इसका आया है।
हम्म हम्म हम्म
और जिस तरह से इंदिरा गांधी के समय तमाम कवायदें की गई थी उसका भी इम्पैक्ट देखने को मिला है।
जी
पैंसठ साल का ये स्टडी निश्चित रूप से सामने है। अब जनगणना जब होगी तो ये कहा जा रहा है कि निश्चित रूप से जो सही आंकड़े हैं वो सामने आ सकते हैं, क्योंकि अभी जनगणना कराई जानी थी लेकिन वो जनगणना हुई नहीं 2011 के बाद।
जी
अब संभावना ये जताई जा रही है कि लोकसभा चुनाव के बाद इसकी जनगणना निश्चित रूप से भारत में की जाएगी और उसके बाद पता चलेगा कि कितनी महिलाओं की संख्या है, पुरुषों की संख्या है, धार्मिक दृष्टिकोण से कितना सही है।
हम्म ठीक है, ठीक हम्म
लेकिन जो ईएसी PM की रिपोर्ट है उससे कहीं ना कहीं ये साबित होता है कि मुस्लिमों की आबादी लगातार बढ़ी है और जहां तक सिखों की आबादी है वो भी थोड़ी सी बढ़ी है, ईसाइयों की भी साढ़े पाँच परसेंट बढ़ी है।
लेकिन लेकिन ज़ाहिर है कि पॉलिटिक्स में पॉलिटिक्स में PM पैनल की ये रिपोर्ट किस तरीके से करवट लेती है ये देखना होगा, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ हिंदुओं की आबादी यानी कि अल्प या बहुसंख्यकों की आबादी कम होने की बात नहीं हो रही है। इसके साथ साथ जो जैन समुदाय है, जो पारसी आबादी है, उसमें भी डिक्लाइनिंग रेट इस रिपोर्ट के आधार पर भारत में देखने को मिला है और मुस्लिमों का परसेंटेज और उसके साथ साथ बाकियों के भी परसेंटेज में एक इजाफा दिखा है। बहुत बहुत शुक्रिया अक्षय।